वो कहते हैं ना, मेहनत सही डायरेक्शन में की जाए तो रिजल्ट और भी बढ़िया होता है। तो class 10th के बच्चों, Science सब्जेक्ट में आपकी लास्ट 30 डेज यानी लास्ट वन मंथ की क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए जिससे आपका सिलेबस भी रिवाइज हो जाए, क्वेश्चन की प्रैक्टिस भी हो जाए और मोर देन 95% आप स्कोर कर सको, उसी पर यह वीडियो है। तो वीडियो में मैं कुछ मंत्रा देने वाला हूं आपको, इन मंत्रा को जरूर फॉलो कीजिएगा और देखिए आपका Science सब्जेक्ट में बिल्कुल चमचमाते शाइनिंग मार्क्स आएंगे। लेकिन आप ध्यान से इस वीडियो को एंड तक जरूर सुनना और बातों को इंप्लीमेंट करना, ठीक है। अगर हम बात करें सबसे पहले Science सब्जेक्ट की, तो Science का बोर्ड एग्जाम 4 मार्च को है, तो 4 फरवरी से 4 मार्च एक महीना हो गए। अब इस एक महीने में आपको पढ़ना कैसे है उस पर थोड़ा चर्चा कर लेते हैं। अगर मैं Science को 3 सब्जेक्ट में डिवाइड कर दूं तो हो गए केमिस्ट्री, फिजिक्स, बायो। केमिस्ट्री के आपके 4 चैप्टर आ रहे हैं सिलेबस में जो हैं, फिजिक्स के 4 चैप्टर हैं और बायो के 5 चैप्टर हैं, टोटल हो गए 13 चैप्टर। अब इनको रिवाइज कैसे करना है, तो मैं काउंटडाउन के फॉर्म में चलता हूं। मतलब 30 दिन में पहला दिन, पहले दिन आप क्वेश्चन प्रैक्टिस कीजिए तो मिक्स मत कीजिए। जैसे आपने केमिस्ट्री के क्वेश्चन उठाए तो पहले दिन केमिस्ट्री के जो चारों चैप्टर हैं जो सिलेबस में हैं उनके प्रैक्टिस कीजिए क्वेश्चन। तो मान लेते हैं पहले दिन आपने केमिस्ट्री के किए, है ना, क्लियर। और दूसरे दिन फिर आप किसी दूसरे सब्जेक्ट का आप क्वेश्चन प्रैक्टिस कीजिए। तो दूसरे दिन मान लेते हैं कि आप बायो के सारे क्वेश्चन दिन भर प्रैक्टिस करते हो, जितने देर भी आप पढ़ रहे हो आप केवल बायो के जितने 5 चैप्टर हैं उनके क्वेश्चन उठाकर प्रीवियस ईयर सैंपल पेपर से सॉल्व कर रहे हो, ठीक है। अब बचा क्या, फिजिक्स, तो उसको थर्ड दिन। अब ये आगे पीछे आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। पहले दिन बायो कर लीजिए, दूसरे दिन केमिस्ट्री कर लीजिए, है ना। पहले दिन फिजिक्स कर लीजिए, दूसरे दिन केमिस्ट्री, तीसरे दिन बायो कर लीजिए, ये आपके कन्वीनियंस के ऊपर है। तो अगर एक दिन उठाना है तो एक ही सब्जेक्ट को उठाओ। Science में जैसे एक दिन केमिस्ट्री को दिया, फिर दूसरे दिन बायो के दिया, दूसरे दिन फिजिक्स को दे दिया, आ, आगे पीछे इसमें इंटरचेंज कर सकते हैं, ठीक है। अब ये फोर्थ डे बहुत इंपॉर्टेंट है। अब क्या करना है, अब आपका टोटल Science रिवाइज हो चुका है 3 दिनों में। अब आप Science का लगाइए फोर्थ डे, क्या लगाइए, मॉक सैंपल पेपर। एमएसपी बहुत इंपॉर्टेंट है, मॉक सैंपल पेपर, ठीक है। तो ये चौथे दिन आपको करना है। फिर पांचवें दिन से यही साइकिल फिर से रिपीट करनी है, जी हाँ। फिर आइए केमिस्ट्री, फिर बायो, फिर फिजिक्स, फिर अगले दिन पांच जो चौथा दिन है फिर आप मॉक सैंपल पेपर लगाइए। तो ये जो 4 दिन की साइकिल है इसी को आप अगर रिवाइज करते जाएंगे, कंटिन्यू करते जाएंगे, इस तरीके से आपके टोटल 30 दिन में आपका सिलेबस कई बार रिवाइज हो जाएगा। इंडिविजुअल सब्जेक्ट का देखा जाए वो भी, और ओवरऑल Science जब आप मॉक सैंपल पेपर लगाएंगे तो ओवरऑल Science का भी रिवीजन हो जाएगा थ्रू क्वेश्चन प्रैक्टिस।
और इसी बीच में समय निकालकर एनसीईआरटी के डायग्राम, एनसीईआरटी की एक्टिविटीज और एनसीईआरटी के जो भी केमिकल रिएक्शन हैं उनको जरूर रिवाइज कीजिए, क्योंकि वो आएंगे ही आएंगे, आपको मैं गारंटी दे रहा हूं, है ना। तो इन बातों को ध्यान में रखकर मैंने ये वीडियो बनाई थी। आई होप कि आप इस वीडियो को पसंद करेंगे और इन बातों को इंप्लीमेंट करेंगे, ठीक है। और इसी तरह अगर आप पढ़ाई करेंगे तो 30 दिन में तो आपको पूरा सिलेबस कई बार रिवीजन हो जाएगा और आप फुल में फुल मार्क्स भी ला सकते हैं। मोर देन 95% तो मैं अपनी तरफ से कह रहा हूं, हो सकता है आप 100% मार्क्स ले आओ। तो इन बातों को आपको इंप्लीमेंट करना है, ठीक है। और सबसे जरूरी चीज तो है कि अपने ऊपर भरोसा रखिए, है ना। आप कुछ भी कर सकते हो, लेकिन आप भरोसा रखोगे तब ना बदलेंगी चीजें। तो समय सबका बदलता है, आपका भी बदलेगा और ये बदलता हुआ समय आपको नजर भी आएगा। लेकिन उस बदलते हुए समय का इंतजार मत कीजिए, मेहनत कीजिए। इसी के साथ अब मैं वीडियो एंड करता हूं। आई होप कि मेरी कही गई बातों को आप समझेंगे और इसे इंप्लीमेंट करेंगे और लास्ट वन मंथ में थर्टी डेज में इस तरीके से अगर आप रिवीजन करते हैं Science में तो आपको बहुत ज्यादा बेनिफिट मिलेगी। Thank you so much.